सन दोहजार दो में स्वर अलाब की शुरुआत की बाद ये पहला मौका है जब इस हॉल में केरसी दादा मौचूद नहीं है केरसी दादा हमारी नम आखें आपको खोज रही है वी मिस्यो केरसी लौड जाने माने जैज ड्रमर और परकुशनिस्ट सर कावस लौड के बेटे थे धर में संगीत था उन्होंने बॉंगोज, कॉंगा और एकॉडियन बजाना शुरू किया इसके बाद वाइब्रोफोन, जाइलोफोन और ग्लोकिन स्पील ग्लोकिन स्पील वो साज है जिस पर हम दोनों फिल्म के इस मशहूर गाने का सिगनेचर म्यूजिक तैयार हुआ हिंदी फिल्म म्यूजिक इंडस्ट्री में ग्लोकिन स्पील को इंट्रोड्यूस किया केरसी लौड ने संगीतकार नौशाद राम और श्याम का बैक्राउंड म्यूजिक तैयार कर रहे थे और इसमें मदद के लिए उन्होंने केरसी लौड को बुलाया बस उसी वक्त ये तैय हो गया था कि अगली फिल्म साथी के लिए केरसी लौड नौशाद के म्यूजिक अरेंचर होंगे संगीतकार नौशाद यूँ तो शास्त्रिय संगीत पर आधारित अपनी धुनों के लिए जाने जाते थे लेकिन फिल्म साथी ने नौशाद की इमेज को पूरी तरह से बदल कर रख दिया जब-जब हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री में अरेंजमेंट की बात होगी दुनिया चाहे जितनी टेक्नों हो जाए हम बड़ी विनम्रता से याद करेंगे और नमन करेंगे केरसी लौट को